जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही बैक यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं Central Stags versus Auckland X के बीच में, पता नहीं दोस्तों इसको क्या कहते हैं मालूम नहीं, डबल एक ऑकलैंड के बीच में खेला जाएगा dream11 super smash T20 का मुकाबला, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। और मैं कह दूं यहाँ पे कि अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा, फाइनल टीम में जो भी बदलाव दिखेंगे उसका अपडेट्स आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, इसी वीडियो के चले जाने कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं दोनों टीम का जो इस मैच के लिए स्क्वाड अनाउंस हुआ है वो कैसा है। तो स्क्वाड मैंने आप लोग को टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा रखे हैं, वहाँ पे देखिएगा आदित्य अशोक क्या मेरे लिए डिफेंसर पिक साबित हुए थे पिछले मैच में, बहुत बड़े गेम चेंजर थे। इसके अलावा C Briggs, Mark Chapman, Louis Delport, Lockie Ferguson, D Ferns, Martin Guptill, Ben Horne, Ben Lister, Robert O'Donnell, Sean Solia और जॉर्ज यॉर्कर दिख जाएंगे। सामने की जो टीम को लेकर बात कर लेंगे तो यहाँ से आपको नजर आ जाने वाला है Tom Bruce, Doug Bracewell, Jake Clarkson. Doug Tom Bruce तो पिछले मैच में गेंदबाजी भी करने आ गए थे भाई साहब। उसके अलावा दिख जाएंगे आप लोग को जी हे, जे Lennox, C Leopard, Aiden Milne, Ajaz Patel को वापसी हुआ है, ध्यान दीजिएगा, मस्ट पिक में से एक रखिएगा। सेथ रन्स, ब्लेयर टिकनर और बी विगिंस बात करेंगे इनके गेंदबाजी आक्रमण संभालते हुए तो आपको नजर आ जाएंगे टिकनर का चार ओवर, फिर रन्स का चार ओवर, एजाज पटेल का चार ओवर, यहाँ से एडन मिलने का चार ओवर और डग ब्रेसवेल का चार ओवर। बीस ओवर ये मुझे दिख रहा है, हो सकता है इसमें से किसी का दिन बुरा हो तो टॉम ब्रूस और इसके जगह पे क्लार्कसन थोड़ा बहुत स्पेल डालते नजर आ जाए। अगर हम डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो डेथ में आपको नजर आ जाने वाला है, एक तो आपको दिखेगा सेथ रन्स, दूसरा दिखने वाला है एडन मिलने या फिर दोस्तों ब्लेयर टिकनर में से कोई एक। दो हज़ार अठारह सत्रह की बात कर लें तो जेक यहाँ से डग ब्रेसवेल डेथ में गेंदबाजी किया करते थे, अच्छे खासे विकेट लेते थे डेथ में आके। इधर से हम बॉलिंग में बात कर लेंगे तो आपको चार बॉलर स्पेशली दिख जाएगा, उसमें आपको नाम दिख जाएगा लुइस डेलपार्ट का, लॉकी फर्गूसन का, फिर उसके अलावा आपको दिख जाएंगे यहाँ से आदित्य अशोक, फिर आपको दिखने वाले हैं यहाँ से बेंजामिन लिस्टर। चार आपको कंफर्म चार चार ओवर कर देंगे। इसके अलावा जो चार ओवर बचेगा वो सीन सोलिया और यहाँ से आपको नजर आ जाएंगे मार्क चैपमैन करते हुए। एक साल दो साल पहले जाओगे तो वहाँ पे जी यॉर्कर लगातार स्पेल का डालते थे तीन से लेकर दो ओवर तक का, लेकिन इस सीजन इनको बिल्कुल भी गेंदबाजी में यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। आइए हम बात करते हैं इन दोनों टीम का जो रिसेंट में मैच खेला गया है उसमें कैसा दोनों टीम का प्रदर्शन रहा है अभी तक। तो दोस्तों यहाँ पे ये मैच खेला जाएगा सुबह के सात बज के दस मिनट में। आइए पहले हम देख लेते हैं दोनों टीम का पॉइंट्स टेबल। तो आपको नजर आ जाएगा यहाँ पे सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट चार मैच से तीन मैच विन किए, ऑकलैंड तीन में से एक मैच सिर्फ विन किए। नाम बड़े दर्शन छोटे वाले काम कर रहे हैं कौन, ऑकलैंड की टीम। ऑकलैंड लास्ट मैच में एक सौ चौंतीस रन बनाई थी, जहां पे वेलिंगटन जैसे टीम को फेंटी लगाती थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे खड़ा किए थे एक सौ चौंतीस रन। गप्टिल चार यॉर्कर किए हुए थे twenty three, Mark Chapman fifty five run, C Briggs zero, Robert O'Donnell zero, Ben Horne दस, सोलिया उन्नीस run, Lockie Ferguson zero run, Louis Delport zero, Aditya Ashok छः और बेंजामिन लिस्टर ने किया हुआ था एक रन।
अब यहाँ से बात करेंगे गेंदबाजी में तो लिस्टर का भाई जादू चला था वहाँ पे, चार ओवर सत्ताईस रन तीन विकेट। लॉकी फर्गूसन चार ओवर अट्ठाईस रन जीरो विकेट। फिर लुइस डॉलपार्ट ने चार ओवर में बीस रन देके दो विकेट लिया हुआ था। आदित्य अशोक के ऊपर ध्यान दीजिएगा भाई, इसका बॉलिंग करने का तरीका ही कुछ अलग है, बॉल छुपा के लाता है, डाल देते हैं, सामने वाले बैट्समैन कंफ्यूज होंगे, इसके चांसेस बढ़ जाते हैं। चार ओवर में आठ रन देके तीन विकेट लिया हुआ था। फिर चैपमैन ने दो ओवर में अठारह रन देके जीरो विकेट लिया हुआ था। आदित्य अशोक लुइस डॉलपार्ट आपके लिए तब इंपॉर्टेंट हो जाएंगे जब ये टीम सेकेंड में गेंदबाजी डालेंगी। रीजन क्या है कि अगर मान लो कि चैपमैन या फिर दोस्तों सिंसोल या फिर गप्टिल या फिर यॉर्कर में से किसी का बल्ला चला तो बोर्ड पे आपको 170 प्लस में टारगेट देखने को मिल सकता है। और ये टीम 170 को बचाएंगे कैसे, जब दिलपाट और आदित्य अशोक गुच्छे में विकेट निकाल के आपको देंगी। डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो आपको नजर आ जाएंगे बेन लिस्टर और यहाँ से आपको दिख जाने वाले हैं लॉकी फर्गूसन। बात करेंगे यहाँ सामने जो टीम है सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट को लेकर, तो इनका लास्ट मैच हुआ है ओटैगो के साथ, वहाँ पे बहुत बड़ी फैंटी दी थी सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट ने। बल्लेबाजी में जी है के बल्ले से निकला था 76 रन, उसके बाद क्लीवर 45 किए हुए थे। और इसी सीजन के पहला या दूसरा मैच में, पहला मैच में I think clever ने 115 रन ठोक दिया था। भाई साहब टच में है, जरूर इसके ऊपर आप लोग ध्यान दीजिएगा। क्लार्कसन तीन किए हुए थे, ऐसा प्लेयर जो 15-20 बॉल में अपना काम कर देंगे। टॉम ब्रूस 26 रन किए हुए थे 15 बॉल में। बात करेंगे गेंदबाजी में तो यहाँ एडन मिलने ने दो ओवर डाले थे, ग्यारह रन जीरो विकेट। इसके बाद डग ब्रेसवेल चार ओवर सैंतीस रन एक विकेट। सेथ रन ने चार ओवर में उन्नीस रन देके पांच विकेट लिया हुआ था। इसके अलावा लेनक्स दो ओवर चौदह रन एक विकेट, टिकनर तीन ओवर छब्बीस रन और टॉम ब्रूस के ऊपर ध्यान दीजिए भाई, दो ओवर नौ रन तीन विकेट। इसका मतलब ये नहीं समझिएगा कि फिर से इस मैच में आपको विकेट लेने वाले हैं, ये हो सकता है कि विकेट आके ले भी ले और मैक्सिमम चांसेस है कि आपको गेंदबाजी भी ना करते नजर आए, इसके भी चांसेस आपको ज़्यादा दिख जाएंगे। अब आइए फटाफट हम देखते हैं दोनों टीम का ड्रीम इलेवन टीम इस मैच में क्या बनने जा रहा है अपना। और आप भी बोलोगे राजा भाई आपने तो आज विनिंग परसेंटेज लेके बताया ही नहीं, तो चलिए एक बार फिर से बात कर लेते हैं विनिंग परसेंटेज को लेकर। तो सेंट्रल स्टैक्स में जब एजाज पटेल आ गया, स्पिन भाई साहब इसके तगड़े हो गए, इसकी वजह से मैं बोलूंगा सेंट्रल स्टैक्स के थोड़े से विनिंग चांसेस आप बढ़ा दो, इसका विनिंग चांसेस आप रख दो कितने परसेंट के आसपास, तकरीबन साठ परसेंट के आसपास। और सामने वाली टीम में कुछ ऐसे बल्लेबाज जरूर हैं अपने दिन किसी भी टीम को फैंटी लगा सकते हैं और ऑकलैंड के विनिंग चांसेस जो है वो फोर्टी परसेंट के आसपास मुझे इस मैच में दिख रहा है। अब आइए हम भी टीम साथ में बनाते हैं, अभी तक मैंने कुछ भी टीम ट्राई नहीं किया हुआ है, जो चलेंगे साथ में बनाएंगे। आप लोग पैटर्न देखिएगा कि आपके भाई कैसे टीम बनाता है। विकेट के पीछे देख लेंगे तो भाई यहाँ पे देखो एक प्लेयर डी क्लेवर, इसके अलावा मुझे किसी को लेकर सोचना नहीं है। लेकिन हाँ जीएल मिनी जीएल में मैं बी विगिंस को लेकर बोलूंगा कि आप लोग ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा कोई मुझे अच्छा पिक यहाँ से नहीं दिख रहा है। बल्लेबाजी में आपके लिए मार्टिन गुप्टिल अच्छे पिक होंगे। उसके अलावा रॉबर्ट ओडोनल का आप लोग मिनी जीएल जीएल में जरूर ध्यान रखिएगा, बेहतरीन प्लेयर है, जब करेगा लंबा स्कोर करके देगा। और ये और विलियम ओडोनल आप लोग जानते होंगे, अगर आप लोग बहुत पुराने मतलब दो तीन साल से ये टूर्नामेंट खेलते होगे तो एक प्लेयर विलियम ओडोनल था और रॉबर्ट ओडोनल था, ये दोनों मिलकर कितना मैच निकाला है बस अब ये ऑकलैंड का टीम ही समझ सकता है। फिर टॉम ब्रूस आपके लिए अच्छा पिक हो जाएंगे और मार्क चैपमैन आपके लिए अच्छे खासे पिक बनके सामने आ जाएंगे। अगर हम रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे जी हे का, तो भाई इसने पिछले मैच में भी अच्छा स्कोर किया हुआ था और एक मैच और था जहां पे इन्होंने ठीक ठाक स्कोर किया हुआ था, वो था ओटैगो वोल्व्स के सामने इन्होंने फिफ्टी प्लस में स्कोर किया हुआ था।
तो जी है को आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि चार में से दो मैच में अच्छा स्कोर करना अपने आप में ये काबिलियत को ही दर्शाता है। मैं जी यॉर्कर को भी लेकर जाऊंगा, इसके ऊपर मुझे बहुत ही ज़्यादा फेथ है, लेकिन सामने होंगे एडन मिलने, तो यॉर्कर या फिर यहाँ से मार्टिन गप्टिल, इसमें से किसी एक को वो जल्दी निपटा देंगे। हो सकता है इसके चांसेस आपको दिख जाएँ बहुत ज़्यादा। बात करेंगे ऑलराउंडर से, तो मेरे लिए डग ब्रेसवेल पहले पिक होंगे। इसके अलावा यहाँ से आपको दिख जाएंगे सीन सोलिया, मैं इसको नहीं लूंगा यहाँ पे, इसका गेंदबाजी फिक्स नहीं है और बल्लेबाजी काफ़ी नीचे आ रहा है। अगर ये गेंद बल्लेबाजी टॉप ऑर्डर में करता तो मैं इसको रिकमेंड कर भी लेता। क्लार्कसन आपके लिए तब इंपॉर्टेंट हो जाएंगे जब इनका पहले बल्लेबाजी आए, अदरवाइज दोस्तों ये आपके लिए शायद उतने इफेक्टिव ना हो। बात करेंगे बॉलिंग सेक्शन में, फर्गूसन लेना ही होगा। उसके अलावा आप लोग एडन मिलने को ट्राई कर लीजिए, साथ में टिकनर अच्छे पिक हो जाएंगे, बट ये विकेट इस सीजन नहीं ले रहे हैं, विकेट टेकर गेंदबाज हैं लेकिन ले नहीं रहे हैं। तो मैं जाऊँगा एज सेथ रन्स के साथ, इसके अलावा मैं जाऊंगा एजाज पटेल के साथ, और मैंने यहाँ से बेन लिस्टर को ट्राई किया हुआ है। दो गेंदबाज यहाँ पे मुझे अच्छे दिख रहे हैं, जिसमें पहला नाम आएगा आदित्य अशोक का, दूसरा नाम आएगा यहाँ से आप लोगों के सामने लुइस डेलपार्ट का। इस दोनों का आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मेरे पास अभी जो है वो इन दोनों को लेने का कोई ऑप्शन दिख ही नहीं रहा है। मैं एक सेटल टीम बनाया हूँ जो मुझे ये बेस्ट दिख रहे हैं, जहाँ पे अगर हम बात करेंगे टीम प्रीव्यू को लेके तो डी क्लीवर को नहीं मैंने लिया विकेट के पीछे। इसके अलावा मैंने मार्टिन गप्टिल को लिया, जी यॉर्कर को लिया, चैपमैन को लिया, टॉम ब्रूस को लिया हुआ है। बात करेंगे यहाँ से ऑलराउंडर में तो मैंने डग ब्रेसवेल को लिया हुआ है। बात करेंगे बॉलिंग में तो मैंने Aiden Milne, Seth Rance, Ajaz Patel को लिया हुआ है। फिर आप लोग देखिएगा ऑकलैंड को मैंने दो बॉलर लिए हैं, जिसमें पहला है लॉकी फर्गूसन, दूसरा है बेंजामिन लिस्टर। कैप्टन वीसी को लेकर बात कर ले, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है इस मैच के लिए। तो मैंने कैप्टनसी फिलहाल दिया अपना दरिया दिल इसके मैच में लॉकी फर्गूसन को लेकर फिर से, और वीसी को लेकर मैं सोच रहा हूँ ब्रेसवेल या फिर चैपमैन। आप लोग जिसको कमेंट सेक्शन में बोलोगे मैं उसको ट्राई कर लूंगा। वीसी में Martin Guptill, Yorker, Chapman, Bracewell और यहाँ से ऊपर में देखिएगा क्लीवर, ये पांच आपके पास ऑप्शन है, आप जिसका नाम बोलोगे मैं उसको ट्राई कर लूंगा। फिलहाल मैंने अपना दरिया दिल कैप्टनसी के लेकर दिखाया लॉकी फर्गूसन के ऊपर, और वीसी मैंने चैपमैन को दिया हुआ है। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि किसको कैप्टन वीसी देना चाहिए। और इन्वेस्टमेंट इक्वली करना है, ज़्यादा आगे पीछे नहीं करना है। ये मैच फिलहाल एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे ऐड नहीं किया गया, बहुत जल्द आपको वहाँ पर ऐड होते नजर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। छोटी सी वीडियो है लेकिन आप लोगों को टास्क जो मैंने दिए हैं कि रिसेंट जो भी मैच खेले गए हैं दोनों टीम का, उसका स्कोर बोर्ड को आप लोग को जाके विजिट करना है और डेथ बॉलिंग को जाके विजिट एक बार अच्छे से कर लेना है। ठीक है, जाइए कंटेस्ट ज्वाइन आप लोग कर सकते हो अगर आप लोग इस टाइम पे सो के उठ पाओ तो।